बाणी गुरू गुरू है बाणी विच बाणी अम्रत सारे गुर बाणी कहे सेवक जन माने पलतक गुरू निस्तारे शीरी गुरू गुराचाईप बनुक्त दा सर्वोत्तं तार्मिक विलखन सर्व सांजा अते अदुती गुराच गुर checking है जिसनु गुरु दा दर्जा प्राप्त है शिरी गुरु गुरु ग्रन साहिब दी बानी ग्यान दा जग्मक करदा सूरज है जो समुच्ची मानवता नू अग्यानता अते विकारा देह नेरे विचो कड़ के सादा अते सुच्चा जीवन जियोंदी सोजी बक्षता है शिरी गुरु ग्रन साहिब नू गुर्मोखी लिपी विच लिख्या गया है इस विच 1479 तो लैके 1408 तक सिख गुरुआं दे समे रची अते 71 कीती गई बानी नू 1403 अंगा विच वंडिया गया है शिरी गुरु ग्रन साहिब विच परमात्मा दे नाम नू याद रखल लई अनेका शब्दा अते बानिया दा अंबार है जो रब दे गुणा अते उस दा नाम जपन दे कारणा दा वर्नन करदा है शिरी गुरु ग्रंट साहे विच सिर्फ गुरु साहिवाना दी बाने ही दर्ज नहीं है सब हिंदू अते मिसल्मान संता दे शब्द भी इस विच शामिल कीते गए जना विच कबीर जी, रविदास जी, नाम देव जी अते शेक फरीद दना शामिल है ए पहली वारसी जदो किसे तर्म ने दुझे तर्मा दे सुहिवध शर्दालुआ दिया रचनावानों अपने तर्म ग्रंट विच शामिल कीता शिरी गुरु ग्रंट साहे विच दर्ज बाणियां पहला हत्था नाल पोथियां दे रूप विच लिखियां जान दियां सान 1904 नो पाई गुर्दाश जी द्वारा लिखी गई बीड़नू गुरु अर्जन देव जी ने बाबा बुड़ा दे सर्टे रख्या अते खुद चौर कर दे हुए उस बीड़नों दर्बार साहिब शिरी अम्रिसर विखे लियांदा गया शिरी गुरु अर्जन देव जी द उदों पहला ग्रंथी था प्या गया शिरी गुरु ग्रंथ साहिब दा पहला हुकम नामा इस तरह सी संता के कारज आप खलोया हर कम करावन आया राम तर्त सुहावी ताल सुहावा विच अम्रत चल चाया राम शिरी गुरु ग्रंथ साहिब जी दा दोजाना प्रकाश अते मुख आसन बड़े अदब अते सतकार नल कीता जन्दा है संता शिरी ग्रंथ साहिब जी नू नत्मस्तक होके आपने जीवन दे कल्यानलेई अर्दासा बेंतिया अते जोधनिया करते हन हर सिखलेई श्रीगुरु ग्रंच साहिब दस रूप जीवत गुरु है, हर सिखनाई विश्वास है कि सारे दस गुरु वक्खो वक्रे शरीरा विच एकको आत्मा सन अते श्रीगुरु ग्रंच साहिब ओना दा सदीवी शरीरीक अते अध्यात्मक रूप है इसले हर साल संगता श्रीगुरु ग्रंद साहब दे पहले प्रकाश दिवस्ते देहाडे नू तूम तामनाल मनों दिया हन। Global Midas Foundation वल्लो साथ संगत नू श्रीगुरु ग्रंद साहब दे पहले प्रकाश दिवस्ते ही बहुत-बहुत बदाई। अर्ण बदाए दे नू प्रकाश दिवस्ते ही बहुत बदाई।